Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं जो आपको बताने जा रही हूँ saree draping, वो है silk saree, जो पैठनी साड़ी भी बोलते हैं इसको। तो उसी पे मैं आपको सिंपली ड्रेपिंग बताऊंगी किस तरीके से करनी है, क्योंकि बहुत लोग नहीं कर पाते, तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कुछ ट्रिक्स और टिप्स। तो सबसे पहले नॉर्मल जैसे ही आप sari टक करते हैं वैसे ही आपको अपनी sari को साइड कॉर्नर से टक करना है उसी तरीके से। और जो आप स्लीपर पहन के जाना चाहते हैं वो आप पहले ही कैरी कर लीजिए, ताकि और ज़मीन से ज़्यादा टच करते हुए sari नहीं पहननी, उससे थोड़ी सी ऊपर ही पहननी हल्का सा, ताकि आपका जो है ना बैलेंस बना रहे। तो इसलिए आप स्लीपर पहन लीजिए। उसके बाद मैंने टक कर लिया है अपनी sari को और अब मैं एक राउंड लूँगी। इस तरीके से राउंड लेने के बाद अब मैं sari की pleats बनाऊंगी। Pleats वैसे ही बनानी है। अगर आपको pleats बनाना सीखना है sari के तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, तो मैं बताऊंगी कि आपको pleats कैसे बनानी है। इस तरीके से आपको pleats बनानी है और सबसे पहली जो pleats होती है जो हम ऊपर रखते हैं उसको बड़ा बनाना है बाकी प्लीट्स से, ताकि उसका कपड़ा थोड़ा इधर उधर हो जाए तो कोई उसमें pleats है ना वो एक्स्ट्रा इधर उधर नहीं दिखे। तो आप इस बात का हमेशा याद रखिएगा। तो उस तरीके से मैं एक एक pleats को अरेंज करूँगी। इस तरीके से आपको एक एक प्लीट अरेंज कर लेनी है। ऐसे अरेंज करने के बाद फिर आपको क्या करना है, फिर से सेट करना है, क्योंकि अपन pleats बनाने के बाद डायरेक्टली अगर आप शोल्डर पर रख लोगे ना तो वो pleats इधर उधर खिसक जाएगी। तो आप पहले अरेंज करने के बाद फिर एक आप अपनी उंगली और अंगूठे से दोनों को दबाते हुए तो अपनी शोल्डर पर रखेंगे, तो इस तरीके से आपकी जो pleats है इधर उधर नहीं खिसकेगी। तो मैंने इसको एक एक करके अपने pleats को अरेंज कर लिया है। अब मैंने रख के देखी अपनी pleats, रख के देख लिए कि मैंने ये मैनेज कर लिया है कि कितना मार्जिन उसमें लेना है आपको। तो इस तरीके से मैंने देख लिया है कि कितना मुझे मार्जिन रखना है इसका। उसके बाद मैं एक सेफ्टी पिन से इसको जो अपनी pleats है उसको सिक्योर कर लूँगी। इस तरीके से मैं शोल्डर पर रखूँगी। और हमेशा अगर आप जब भी sari की pleats बनाते हैं हमेशा याद रखिए कि घुटने से अपनी जो आपकी नी है उससे थोड़ा सा नीचे उसका जो कपड़ा होना चाहिए। इस वजह से होना चाहिए ताकि देखने में अच्छा लगे और अगर आपकी लंबाई कम है तब भी उसको थोड़ा दिखाने में अट्रैक्टिव लगे। तो हमेशा इस चीज़ का याद रखिएगा आप। उसके बाद आपको ये साइड में अपना जो साइड कॉर्नर से लेते हुए जाना है कमर के पास से, और इस तरीके से एक एक कपड़े को उठाते हुए, ताकि जो साइड में pleats बन जाती हैं, जो थोड़े से रिंकल्स बन जाते हैं sari के, उसमें silk saree काफ़ी एक एक प्लीट्स जब आपके रिंकल्स में दिखती है, जैसे साइड में ये रिंकल्स बन रहे हैं, जब वो दिखेगी तो आपकी sari और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगी। तो हमेशा इस बात का याद रखिएगा कि किस तरीके, आपको मैं दो तीन तरह से बताऊंगी कि आपको कमर के पास किस तरीके से कैरी करना है sari को। तो इस तरीके से करने के बाद मैं अब एक सेफ्टी पिन से उस जगह पे और पिन अप कर लूँगी। हाँ, और एक बात और याद रखिएगा, आप डायरेक्टली पिन अप कर लेते हैं वो नहीं करना है आपको। आपको क्या करना है, जैसे कि हम लोग सुई चलाते हैं, टाँका लगाते हैं सुई से, उस तरीके से दो तीन बार ऐसे करते हुए सुई के टाँके की तरह दो तीन बार अरेंज करते हुए, एक, एक, दो, तीन, इस तरीके से पिनअप करनी। इस तरीके से अगर आप पिनअप करेंगे तो आपकी sari का फटने का डर कम हो जाएगा, क्योंकि कभी-कभी आप डायरेक्टली पिन लगा लेते हैं अपने पेटीकोट से अरेंज करके, तो हमेशा sari फटने का डर रहता है। तो हमेशा याद रखिएगा, आप जैसे सुई धागा चलाते हैं उसी से ही, उसी टाइप से ही अपने पिन को आपको सिक्योर करना है, अपने pleats को, उस जगह को सिक्योर, हमेशा याद रखिएगा इस चीज़ का। तो इस तरीके से मैं अब नीचे की pleats बना रही हूँ। वैसे ही pleats का हर बार बताती हूँ कि आप क्या करना है, आप पहली जो pleats होती है बड़ी बनाइए बाकी pleats से, और उसको अरेंज करिए एक एक करके। पहले पहली प्लीट सबसे बड़ी, फिर उससे थोड़ा सा एक इंच का गैप दे दीजिए, फिर उन और प्लेटों का एक एक इंच का गैप देते हुए पीछे से एक सीढ़ियों की लाइन बनानी है। उस तरीके से आप pleats बनाएंगे तो काफ़ी खूबसूरत दिखेगी आपकी pleats. तो इस तरीके से करने के बाद देखिए ये रिंकल्स कितने बन रहे हैं, काफ़ी प्यारे लगते हैं silk saree में हमेशा। और हल्के हाथ से प्रेस की तरह करते जाइए ताकि वो pleats अच्छे से अरेंज हो जाएं। तो इस तरीके से कुछ एक कपड़ा अपना साइड में निकल आता है, उसको अच्छे से इन कर लीजिए, क्योंकि वो साइड में आपके पल्लू से दिखेगा ही नहीं, क्योंकि आपका साइड में पल्लू आ जाता है, pleats आ जाती हैं पल्लू की, तो वो दिखेगा नहीं। तो आप हमेशा एक pleats को आगे खींचते हुए ही इसको ठीक करना है। तो कुछ इस तरीके से हुई है sari पहनने के बाद, आप देख पा रहे हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए, और आप पहली subscribe कर चुके हैं, आप मेरे viewers हैं पहले से, तो thank you so much. I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो, अच्छी रही हो, मेक श्योर अच्छी रही है। तो आप मेरे चैनल को कर लीजिए subscribe, लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर की। Thank you and thanks for watching. Love you guys, bye bye.